हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? I think आप अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे और ए टू जेड प्रैक्टिकल्स को जरूर वॉच आउट कर रहे होंगे। सो बच्चों, मैं आपको बता दूं कि मैंने आपका चैप्टर नंबर 11 यहाँ पे स्टार्ट कर दिया था, जो कि मैंने इसके पांच पार्ट ऑलरेडी इस चैनल पे कंप्लीट कर दिए हैं। आज मैं स्टार्ट हूं बच्चों पार्ट नंबर सिक्स लेके आपका जो चैप्टर नंबर इलेवन है alcohol, phenol और ईथर का। बच्चों एक चीज मैं बता दूं कि इसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री से भी रिलेटेड सारे प्रैक्टिकल्स अवेलेबल है, ठीक है। आपको सब कुछ यहाँ पे देख के क्लियर करके जाना है, ठीक है। सो बच्चों एक चीज मैं आपको बता दूं कि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के सारे प्रैक्टिकल्स अवेलेबल हैं, तो उसको भी जरूर वॉच वॉच आउट कीजिए, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे ट्रिक एंड टिप्स पता चल जाते हैं आपके प्रैक्टिकल्स में थर्टी आउट ऑफ थर्टी मार्क्स कैसे निकालने। तो चलो बच्चों, मैं जरा भी टाइम वेस्ट ना करते हुए आपका चैप्टर नंबर इलेवन alcohol, phenol और ईथर का पार्ट नंबर सिक्स यहाँ पे क्या करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। सो देखो बच्चों, हम लोगों ने बहुत सारी चीजें यहाँ पे देख ली है और हमें बहुत ही अच्छे कंसेप्ट यहाँ पे पता चलते जा रहे हैं। आज हम देखो क्या देखने वाले हैं, ठीक है। आज हम देखो क्या देखने वाले हैं। और ये रहा हमारा this, okay, chemical properties of alcohols. क्या देखेंगे बच्चा आज हम अपना chemical properties of what, alcohol, ठीक है। चलो हम देखेंगे आज अपना chemical properties of alcohol and phenol. अब इसके अंदर हम लोग पहला देखेंगे that is laboratory test for alcohol and phenol. मतलब आप लैब में कैसे पता करोगे कि क्या आपका alcohol है और क्या आपका phenol है, ठीक है। चलो हम phenol और alcohol को फटाफट डिस्टर्बेंस करते हैं। देखो लैब में आप लिटमस पेपर वगैरह यूज करते हो कि नहीं करते हो? करते हो ना। तो हम फटाफट टेस्ट करेंगे कि phenol के केस में लिटमस पेपर क्या होता है और alcohol के केस में लिटमस पेपर क्या होता है, ठीक है। चलो हम देखते हैं कि लिटमस पेपर टेस्ट, तो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना बच्चा मेरा, जो आपका alcohol होता है, जो आपका alcohol होता है वो वो क्या होता है, वो एसिडिक नहीं शो करता है। मतलब जो alcohol होते हैं वो आपके बेसिकली न्यूट्रल होते हैं। क्या होते हैं? न्यूट्रल। पहले एसिडिक का मतलब क्या होता है सबको पता है क्या? एसिडिक का मतलब अगर वो अपना H plus ion donate कर दे तो वो होता है आपका एसिडिक, ठीक है। alcohol कुछ इस तरीके के आपके होते हैं, लाइक ये आपका मिथाइल alcohol, ठीक है। अब ये जो alcohol है ये अपना H plus ion donate नहीं कर पाता है अब आपके एक्वस सॉल्यूशन में, that's why ये हमारा क्या होता है, न्यूट्रल। मान लो अब ये न्यूट्रल है, अब ये alcohol क्या आपका न्यूट्रल है, तो बताओ इसमें अगर आप blue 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 litmus paper को अगर डालोगे, ठीक है, डीप करोगे, तो ब्लू ब्लू लिटमस पेपर में कोई इफेक्ट आएगा क्या? क्या ब्लू लिटमस पेपर रेड में कन्वर्ट होगा? नहीं, ठीक है। अगर ये न्यूट्रल है तो आपका no effect in blue litmus paper, ठीक है, no effect in blue litmus paper. मतलब हमारा ब्लू लिटमस पेपर क्या रहेगा, एज it is रहेगा, वो रेड में कन्वर्ट नहीं होगा। दूसरी जगह हम फिनॉल्स के बारे में पढ़ते हैं, तो phenol जो होता है बच्चा वो हमारा स्लाइटली एसिडिक होता है। phenol कैसा होता है? स्लाइटली एसिडिक होता है। अगर phenol हमारा स्लाइटली एसिडिक है, वो H plus ion donate कर रहा है, तो यहां पे जो आपका ब्लू लिटमस पेपर रहेगा, क्या रहेगा? ब्लू जो आपका ब्लू लिटमस पेपर होगा वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों, बता दो फटाफट। ब्लू लिटमस पेपर आपका बच्चा रेड हो जाएगा। ब्लू लिटमस पेपर क्या हो जाएगा आपका, रेड। दोनों पॉइंट क्लियर है सबको। तो alcohol को अगर मैं वाटर के अंदर डालता हूं तो वो अपना H प्लस आयन नहीं डोनेट करता, दैट्स वाई वो हमारा होता है न्यूट्रल, और न्यूट्रल में आप ब्लू लिटमस पेपर को डालोगे तो कोई इफेक्ट नहीं शो होगा। वही दूसरी जगह अब मैं फिनॉल्स की बात करूं बच्चा, तो जो हमारा फिनॉल्स होता है वो कैसा होता है, वो हाईली एसिडिक है। हाईली एसिडिक तो नहीं बोल सकते, पर स्लाइटली क्या होता है, एसिडिक होता है, सॉरी। तो इसमें blue litmus paper, blue litmus paper आपका क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा, ठीक है। चलो अब हम दूसरा देखते हैं, रिएक्शन विथ बेसिक, ठीक है। बेसिक कंडीशन में क्या होता है, जब हम alcohol को बेसिक कंडीशन में रिएक्शन कराएँगे तो क्या होगा, और phenol को बेसिक कंडीशन में रिएक्शन कराएँगे तो क्या होगा। ध्यान से सुनना बच्चा, जब आप alcohol को बेसिक कंडीशन में रिएक्शन कराते हो तो ये नो रिएक्शन देता है। क्या देता है ये हमारा, नो रिएक्शन देता है। ध्यान से सुनो, alcohol shows no reaction, मतलब alcohol आपका Acidic character शो ही नहीं कर सकता है, शो ही नहीं करता है, इसलिए it can not react with any, मतलब NaCO3 and sodium hydroxide. ना तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करता है, ठीक है, ना तो ये आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करता है और ना ही ये आपका सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करता है। तो ये दोनों चीज से रिएक्शन नहीं करता है। कई बार मैंने आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड वन मार्क्स के क्वेश्चन दिए देखे हैं कि when alcohol react with sodium hydroxide, तो बहुत सारे बच्चे कुछ ना कुछ बनाना शुरू कर देते, पर आपको वहां पे लिखना होता है नो रिएक्शन, क्योंकि alcohol एसिडिक स्ट्रेंथ नहीं शो कर रहा है, दैट्स वाई बेस के साथ में क्यों रिएक्शन करेगा, ठीक है। दूसरी चीज कई बार पूछा जाता है कि सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में जब alcohol रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, तो वहां पे भी बच्चा आपको लिखना है कि नो रिएक्शन। दोनों के दोनों केस में क्या शो करता है, नो रिएक्शन। आओ दूसरी जगह फिनॉल्स के बारे में पढ़ लेते हैं कि phenol क्या है। देखो phenol स्लाइटली एसिडिक होता है, तो देखो जब acidic strength of phenol is very very low, लेकिन वो एसिडिक है, that's why phenol can not react with sodium bicarbonate, ठीक है। ये सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में कोई रिएक्शन नहीं देता है। चलो अब देखते हैं कि phenol जो होता है वो आपका कई बार पूछा जाता है कि क्या ये सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में रिएक्शन होगा NaHCO3 के साथ में, तो आपको लिखना होगा बच्चा नो रिएक्शन, ओके। लेकिन ये NaOH के साथ में रिएक्शन देता है, तो देख लो कैसे देता है रिएक्शन। मान लो आपके पास ये AROH का ग्रुप है, ठीक है, और इसको आप NaOH के साथ में रिएक्शन कराते हो, ठीक है, NaOH के साथ में रिएक्शन कराते हो, तो ये ONA ब्रेक होता है। मैंने बताया था एरोमेटिक रिंग के साथ में NaOH कैसे ब्रेक होगा, ONA में ब्रेक होता है। किसमें ब्रेक होता है, ONA माइनस और H प्लस में, ठीक है। ONA यहाँ पे चले जाएगा तो ये क्या बनाएगा, ARONA, ठीक है, और ये H और OH आपस में मिलके क्या बना लेंगे बच्चा, H2O बना लेंगे, ठीक है, क्या बना लेंगे, H2O। Again it will react with what, acidic condition, तो ये एसिड O Na को हटा के H को ला देगा, ठीक है। ये एसिड जैसे आप यूज करोगे तो ये Na को निकाल के किसके ला देगा, यहाँ पे H को ला देगा, और आपका क्या बन जाएगा, AROH। और ये जो एसिड में जो भी रहेगा HCl रहेगा तो NaCl आपका बाहर फॉर्म हो जाएगा। तो ये इस तरीके के रिएक्शन देते हैं, ठीक है, लेकिन यही alcohol NaOH के साथ में रिएक्शन नहीं देगा, ओके। क्लियर ये सबको सारी चीजें, ठीक है। चलो अब ठीक है, alcohol स्लाइटली एसिडिक तो होता है, फिर हम इसको रिएक्शन किसके साथ में कराएँगे, तो ये कुछ अल्कली मेटल्स के साथ में रिएक्शन देता है, लाइक सोडियम के साथ में रिएक्शन दे सकता है, और ये सोडियम के साथ में रिएक्शन दे सकता है, पोटेशियम के साथ में रिएक्शन दे देता है, ठीक है। ये सब चीजों के साथ में alcohol क्या करता है, रिएक्शन करता है। तो हम उसको भी देखेंगे कि alcohol किसके साथ में रिएक्शन कर रहा है। पहले ये रिएक्शन समझा सबको, NaOH के साथ में रिएक्शन कराओगे तो ONa यहाँ पे चले जाएगा, ये OH निकलेगा, H के साथ में क्या बनाएगा H2O, उसके बाद ONa यहाँ पे आ गया है। अब मैंने बताया कि Na को हटाना है तो क्या लाना है आपको, एसिडिक कंडीशन, वीडियोस में बताया था ना प्रिपरेशन ऑफ फिनॉल्स में, Na को हटाना है तो कोई भी एसिडिक कंडीशन लाइए, HCl लाइए, H3O plus लाइए, कोई भी लाइए, जैसे H plus लाएँगे तो ये Na यहाँ से निकल के H वहाँ पे लग जाएगा। ओके, तो ये बन जाएगा आपका वापस से phenol. ओके, phenol यहाँ पे रीजनरेट होता है, क्या होता है, phenol रीजनरेट। चलो अगर आ, फिर alcohol किसके साथ में रिएक्शन शो करेगा, तो alcohol हमारे कुछ मेटल्स के साथ में रिएक्शन शो करता है। मैं आपको ये करके दिखाता हूँ, मैं आपको क्या करता हूँ ये करके दिखाता हूँ। हमारे पास ये सोडियम के कुछ पीसेस हैं और ये मेरे पास है alcohol, ठीक है, इथाइल alcohol है। तो मैं देखूँगा कि जब मैं इस सोडियम के पीसेस में, मतलब इस इथाइल alcohol में सोडियम के कुछ पीसेस डालता हूं तो क्या हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। सोडियम तो काफी खतरनाक होता है, तो बहुत ही केयरफुल इसको हमें क्या करना पड़ता है, यूज करना पड़ता है। ओके, चलो बच्चों हम अपने कुछ रिएक्शन देख लेते हैं। जैसे हमारे पास ये सोडियम का पीस है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इस सोडियम के पीस को थोड़ा सा निकालूंगा यहाँ पे। ये सोडियम तो काफी रिएक्टिव होता है, ठीक है। देखो ये होता है सोडियम आपका, ठीक है, और ये सोडियम बच्चों बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है। ओके, चलो मैं इसको थोड़ा सा ले लूंगा यहाँ पे। देखो मेरे पास कटा हुआ पीस रहेगा तो मैं ले लेता हूँ उसमें से। हम देखेंगे कि सोडियम का क्या इफेक्ट होता है when we are using in the presence of what, ethyl alcohol, ठीक है। चलो हम लोगों ने सोडियम के कुछ पीसेस ले लिए। अब मैं एक टेस्ट ट्यूब में इथाइल alcohol ले लेता हूँ। एक टेस्ट ट्यूब में क्या ले लूंगा, इथाइल alcohol, ठीक है। ये मैंने ले लिया आपका इथाइल alcohol. ओके, ये मैंने क्या ले लिया, इथाइल alcohol, ठीक है। चलो ठीक है बच्चों, अब ध्यान से देखना, ये मेरे पास है इथाइल alcohol, ठीक है। तो alcohol देखते हैं कि, अ, सोडियम और पोटेशियम के प्रेजेंस में रिएक्शन देते हैं कि नहीं, ठीक है। और ये मेरे पास है ये सोडियम के कुछ पीसेस, ठीक है, ये सोडियम के कुछ पीसेस हैं और मैं इसको इसमें ऐड करता हूं और देखता हूं कि क्या हमें सोडियम के जो पीसेस होते हैं ये इथाइल alcohol के या फिर alcohol के साथ में रिएक्शन करते हैं या नहीं, ठीक है। चलो चलो एक काम करता हूं मैं सेफ्टी के लिए पहले एक, ठीक है, ओके। चलो अब देखते हैं क्या ये इसके साथ में रिएक्शन करते हैं या नहीं, ठीक है। चलो ठीक है, सो आप देख रहे हो कि यहाँ पे बबल्स आ रहे होंगे, ठीक है। अगर आपको नहीं दिख रहे होंगे तो ये मुझे दिखाना पड़ेगा आपको कैसे भी करके। आपको ये हाइड्रोजन के बबल्स यहाँ पे दिख रहे होंगे और ये बहुत ही तेज आते हैं, ठीक है। देखिए ये हाइड्रोजन के बबल्स क्रिएट हो रहे हैं यहाँ पे, ओके, सबको दिख रहा है हाइड्रोजन के बबल्स। तो जब इथेनॉल को, ध्यान से सुनो, जब आप, अ, alcohol में सोडियम या पोटेशियम डालते हैं तो वहां पे क्या होता है, बबल्स जनरेट होता है। ये बबल्स किसके होते हैं बच्चा, हाइड्रोजन्स के बबल्स होते हैं। किसके बबल्स होते हैं, हाइड्रोजन्स के बबल्स होते हैं। आपको दिख रहा होगा कंटिन्यू यहाँ पे बबल्स जनरेट हो रहे हैं। तो ये इथेनॉल का रिएक्शन है, ठीक है, जहां पे हमें पता चल जाए, कई बार आपको ये लैब में भी कराया जाएगा आपके टीचर्स के थ्रू कि, अ, फाइंड आउट द इथेनॉल, आपको सैंपल दिया जाएगा तो आप उसमें सोडियम का पीस डालेंगे, अगर उसमें बबल्स आते हैं वो बबल्स आपके हाइड्रोजन के रहेंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि बच्चा इसमें सोडियम, अरे, इसमें इथेनॉल या फिर अल्कोहलिक ग्रुप क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। तो अल्कोहलिक ग्रुप को प्रेजेंट दिखाने का ये बहुत ही शानदार टेस्ट होता है। तो मतलब बच्चा हमें ये पता चल गया कि जब हम अ, क-, कौन सा, अ, रिएक्शन ये देगा alcohol, तो alcohol आपका रिएक्शन देता है। जैसे मान लो हमारे पास ये रहा alcohol, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, ठीक है। मान लो हमारे पास ये रहा alcohol और alcohol के ऊपर मैं ऐड करता हूँ सोडियम, क्या यूज करता हूँ, सोडियम। तो जैसे आप alcohol के ऊपर सोडियम ऐड करोगे सो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान से देखना क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये alcohol क्या करेगा, यहाँ से स्लाइटली एसिडिक शो करता है और H plus आयन यहाँ से रिलीज करता है। क्या रिलीज करेगा, H plus आयन। तो R O माइनस और H किस में निकलेगा, ये प्लस में। पर ये हमें दो के अमाउंट में लेना पड़ेगा। क्यों दो के अमाउंट में लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकली और हाइड्रोजन गैस का फॉर्मूला क्या होता है, H2 होता है, और यहाँ से हाइड्रोजन गैस रिलीज भी होती है, ठीक है। तो हम इसको दो करेंगे और इसको कितना करेंगे, दो। तो कितना H निकलेगा यहाँ से, टू एच टू निकलेगा। कितना H निकलेगा हमारा, two H two as a gaseous state में निकलेगा, प्लस और क्या बनेगा यहाँ पे, आर ओ और ये दोनों सोडियम यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको अच्छे से लिख देता हूँ क्या क्या बन रहा है यहाँ पे, ध्यान से देखना, ठीक है। क्या क्या बन रहा है यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, ओके। क्या क्या बन रहा है बताओ फटाफट। देखो एक तो आपका बन रहा है आर ओ एन ए, ये कितने टाइम बनेगा, टू टाइम, क्योंकि दो सोडियम यहाँ पे है और कितना हाइड्रोजन यहाँ से निकला है बताओ, दो हाइड्रोजन, तो टू एच टू यहाँ से क्या हो रहा है, इवोपरेट हो रहा है या फिर निकल रहा है। स्टिल कंटिन्यू यहाँ पे एच टू क्या हो रहा है, निकल रहा है। मतलब आपको ये पता चल गया है कि जब आप सोडियम का रिएक्शन alcohol के साथ में कराओगे तो सोडियम अल्कोक्सी बनता है, इसको बोलते हैं सोडियम अल्कोक्सी। और एच टू गैस आपका क्या होता है बच्चा, लिबरेट होता है। एच टू गैस क्या होता है आपका, लिबरेट होता है, ठीक है। सबको समझा होगा ये, ये रिएक्शन, और ये मैंने प्रैक्टिकली भी आपको करके दिखा दिया है, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, हम देखेंगे Characteristics test for phenol। मतलब जैसे हम alcohol को टेस्ट दिखा सकते हैं वैसे हम phenol का भी टेस्ट दिखा सकते हैं। तो phenol के टेस्ट में क्या होता है, ध्यान से सुनो। When you are going to treat what phenol, phenol को जब आप ट्रीट करते हो, ध्यान से सुनना बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। मान लो हमारा ये ए आर ओ एच है, क्या है हमारा, ये रहा मेरे पास ए आर ओ एच, ओके। चलो देखो ए आर ओ एच, ये हमारा होता है phenol। अब phenol को आप ट्रीट करना पड़ता है F E C L three के साथ में। किसके साथ में ट्रीट करते हैं, F E C L three, और ये हमारा न्यूट्रल होता है। कैसा यूज करते हैं, न्यूट्रल F E C L three। तो phenol को आप जब न्यूट्रल F E C L three के साथ में ट्रीट करोगे तो ध्यान से देखना क्या बनेगा यहाँ पे।
ओके, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। ओके देखो यहाँ पे Fe के ऊपर कितना चार्ज है, प्लस थ्री चार्ज है, क्योंकि ये तीन क्लोरीन को अपने साथ बाइंड किया हुआ है, जोड़े रखा हुआ है, ठीक है। तो, अ, phenol की प्रॉपर्टी क्या है, वो अपना H प्लस आयन रिलीज करेगा, तो phenol कुछ ऐसा बना लेगा, ए आर ओ माइनस और एस किसमें निकलेगा, प्लस में। अब ये क्या करेगा, ये इस Fe को कनेक्ट होगा, लेकिन क्या ये एक ही बार कनेक्ट होगा, नहीं, ध्यान से सुनो। Fe का चार्ज कितना है, प्लस थ्री है, तो Fe को तीन ऐसे एटम लगेंगे ज्वाइन होने के लिए, तो एक ये हो गया, ये हो गया दूसरा एटम, और ये हो गया तीसरा एटम, ठीक है। मतलब ऐसे तीन ग्रुप phenol के लगेंगे एक Fe को ज्वाइन होने के लिए, ठीक है। और यहाँ से जो H बार बार निकलेगा, एक तो करके दिखा दिया, जो H बार बार निकलेगा तीन H बाहर जाएगा, तीन H इस तीन Cl के साथ में बच्चा क्या बना लेंगे, थ्री एच सी एल, क्या बना लेंगे, थ्री एच सी एल, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं फेरिक फिनॉक्साइड, क्या बोलते हैं इसको, फेरिक फिनॉक्साइड, फेरिक फिनॉक्साइड, ठीक है। ये तीन क्यों गया, ये इसको तीन से क्यों बैलेंस करे, तीन क्यों जा रहा है, क्योंकि देखो Fe को कितने लोग चाहिए कनेक्ट होने के लिए, तीन। यहाँ पे भी देखो Fe जो कनेक्ट था वो तीन लोगों से ही कनेक्ट था, तो क्या करेगा Fe यहाँ पे तीन ए आर ओ एच के साथ में बाइंड होगा और क्या बनाएगा, फेरिक फिनॉक्साइड। और ये कैसा कलर होता है आपका, वायलेट, पर्पल और ग्रीन कलर का फॉर्म होता है, डीप, ठीक है। तो जैसे हमें पता चल जाता है कि हमारे सॉल्यूशन में हमें जो कंपाउंड दिया हुआ है वो हमारा क्या है, phenol. तो ध्यान से देख लो, phenol react with neutral FeCl3 solution to give deep purple, violet और green colouration of ferric phenoxide. ये क्या बनाता है आपका, फेरिक फिनॉक्साइड, ठीक है। आप इसको चाहिए तो शॉर्ट में भी लिख सकते हो, लाइक देखो F E O A R, और ये कितने बार बना रहे हैं, F E O A R three times, ठीक है। सबको क्लियर है, चीजें क्लियर होना बहुत जरूरी है यहाँ पे। तो पहला टेस्ट मैंने alcohol के साथ में दिखा दिया बच्चा, और दूसरा टेस्ट मैंने किसके साथ में दिखा दिया आपको, phenol के साथ में टेस्ट दिखा दिया। Phenol में तो बहुत easy, neutral F E C L three use करोगे तो phenol कैसे ब्रेक होता है, A R O minus H plus में, क्योंकि phenol एसिडिक होता है। अब ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, बार बार इस एफ ई को अटैक करेगा और यहाँ से बार बार क्लोरीन निकलेगा। तो कितना ये ग्रुप यहाँ पे जाएगा, तीन बार ये ग्रुप जाएँगे, देखो एक दो तीन, और तीनों सी एल यहाँ से क्या हो जाएँगे, निकल जाएँगे। अब तीनों सीएल कहाँ गए, तो जो तीन एच यहाँ से निकला वो तीनों सीएल के साथ में क्या बना लेगा बच्चा, एचसीएल बना लेगा। सबको क्लियर है ये सारी चीजें, मैं आगे बढ़ू यहाँ पे, चलो ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे distinguish test for alcohol, ठीक है। हम alcohol का टेस्ट कैसे कर सकते हैं और भी क्या टेस्ट है alcohol का, तो हम लोग यूज करते हैं Lucas reagents. क्या यूज करते हैं, Lucas reagent. आपने टेस्ट किया है, अगर आपने नहीं किया तो ध्यान से देखो, आपने टेस्ट किया और मुझे पता भी, देखो जब आप alcohol को ध्यान से सुनना, जब आप alcohol को ट्रीट करते हो Lucas reagent के साथ में, Lucas reagent सबको पता है क्या होता है बताओ, कॉन्सेंट्रेटेड HCl। और एरो पे क्या यूज करते थे उस टाइम बता दो, एरो पे क्या यूज करते थे सर, हम लोग एरो पे यूज करते थे अनहाइड्रस, Anhydrous ZnCl2। सो क्या होता था, फटाफट बताओ क्या होता था। जो आपका ये H होता था ये इस OH के साथ में रिएक्ट करके क्या बनाता था, H2O, और ये क्लोरीन कहाँ पहुंच जाता था, यहाँ पे, ठीक है। क्लियर है सबको, मैंने ये रिएक्शन पढ़ाया है। तो RCl plus H2O, ठीक है, अल्काइल क्लोराइड बनता था। क्या बनता था, अल्काइल क्लोराइड, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, ये टेस्ट क्यों दिया गया, ये टेस्ट डिस्टिंग्विश करने के लिए क्यों दिया। देखो alcohol जो होता है, ये अल्काइल alcohol, अल्काइल alcohol हमारा क्या होता है, अल्काइल alcohol, अल्काइल alcohol हमारा जब हम Lucas reagent में इसको ऐड करते हैं तो उसमें सॉल्युबल हो जाता है। क्या हो जाता है उसमें, सॉल्युबल। लेकिन आफ्टर रिएक्शन होने के बाद यहाँ पे ना एक टर्बिड, टर्बिडिटी फॉर्म होना शुरू होती है, एक टर्बिड जैसा फॉर्म होना शुरू होता है, मिट्टी जैसा बोल सकते हैं, फॉर्म होना शुरू होता है। और उसी से हमें पता चल जाता है कि यहाँ पे एक प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है जिसका नाम है अल्काइल हैलाइड्स। क्या नाम है, अल्काइल हैलाइड। जैसे इसमें अल्काइल क्लोराइड बन रहा है, क्या बन रहा है यहाँ पे, अल्काइल क्लोराइड, ठीक है, सबको पता चल रहा है। तो इसी टेस्ट के थ्रू हमें क्या पता चल जाता है कि alcohol get converted into what, halide. ये इसी टेस्ट के थ्रू हमें क्या पता चलता है, alcohol get converted into what, halide, ठीक है। देख लो ध्यान से कैसे हमें पता चलेगा इस टेस्ट में। तो when alcohol are soluble in Lucas reagent, reagent but product alkyl chloride is not, ठीक है, वो जो प्रोडक्ट बनेगा वो Lucas रिएजेंट में सॉल्युबल नहीं होगा, ठीक है। तो clear solution become turbid and when produce is start forming a product, ठीक है। तो जो आपका alcohol, अल्काइल alcohol रहता है वो Lucas रिएजेंट में सॉल्युबल होता है, लेकिन जो आपका प्रोडक्ट बनता है अल्काइल क्लोराइड वो Lucas रिएजेंट में सॉल्युबल नहीं होता, वो एक टर्बिड कलर का आता है, ठीक है, टर्बिड मतलब मिट्टी जैसा आता है। और वैसे हमें पता चल जाता है कि यहाँ पे अल्काइल हैलाइड्स फॉर्म होना शुरू हो गया है, ठीक है। तो इस टेस्ट के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, अल्काइल alcohol का डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। तो distinguish test between for alcohol, ठीक है, Lucas रिएजेंट से हम इसको क्या कर सकते हैं, इस टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हैं। I think ये टेस्ट सबको समझा भी होगा कि क्या होता है। एक बार और ध्यान से सुन लो, जैसे आप Lucas रिएजेंट में अल्काइल alcohol को डालोगे तो वो सॉल्युबल हो जाएगा, लेकिन जो आपका प्रोडक्ट बनेगा वो आपका टर्बिड कलर का प्रोडक्ट होगा। और वो टर्बिडी, टर्बिडिटी क्यों आती है, क्योंकि alcohol get converted into chloride, ठीक है, क्लियर है सबको। चलो चलो बच्चा अब हम आगे बढ़ेंगे। आज अपना नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, reaction due to breaking of OH bond. Reaction due to breaking of what, OH bond, ठीक है। अब हम देखो alcohol और phenol आपस में रिएक्शन क्यों करते हैं, क्योंकि उनका OH जो बॉन्ड होता है, ये मान लो ये आपका alcohol है, तो ये बॉन्ड को तोड़ना बहुत जरूरी है, ये बॉन्ड को तोड़ना बहुत जरूरी है, तभी वहां पे रिएक्शन होगा, अदरवाइज रिएक्शन नहीं होगा, ठीक है। चलो हम देखते हैं कि ये रिएक्शन कैसे होता है और बॉन्ड कैसे ब्रेक होते हैं। तो पहला हम लोग यहाँ पे टॉपिक देखेंगे बच्चा, पहला हमारा टॉपिक है acidic characters of alcohol and phenol. Alcohol और phenol का क्या देखेंगे, Acidic character, और उसमें देखेंगे कि कैसे alcohol और phenol आपस में रिएक्शन करते हैं और कैसे क्या क्यों एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं। देखो alcohol और phenol, alcohol तो तुम्हारा बहुत ही मतलब ना के बराबर एसिडिक कैरेक्टर शो करता है, तो दैट्स वाई वो हमारा क्या हो जाएगा, न्यूट्रल। लेकिन वही मैं बात करूं phenol, तो phenol जो होता है वो alcohol के कंपेरेटिवली थोड़ा एसिडिक शो करता है। तो इसके पीछे का रीजन ये क्वेश्चंस बताएगा या फिर ये टॉपिक बताएगा, ठीक है। चलो हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे और सारा डाउट यहाँ पे क्या कर लेंगे, क्लियर कर लेंगे। ध्यान से सुनना आप।
पहले हम पढ़ेंगे अल्कोहल्स के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चा? अल्कोहल्स के बारे में। ध्यान से सुनना। चलो देखो, जो आपका alcohol होता है वो कैसा होता है? आर ओ एच, ठीक है। और अगर आप, अगर ये अपना H प्लस आयन रिलीज करता है, अगर ये अपना H प्लस आयन रिलीज करता है तो ये कुछ ऐसा बना लेगा, प्लस H बाहर, मतलब अल्का अल्कोक्सी क्या बना लेगा ये? अल्कोक्सी। ये अल्काइल ग्रुप है और ये ऑक्सी है तो क्या बना लेगा? अल्कोक्सी। मतलब alcohol अगर बहुत ही थोड़ा भी अगर स्लाइटली बहुत ही ना के बराबर अगर एसिडिक कैरेक्टर शो करता है तो ये क्या हो जाएगा? आर ओ माइनस में ब्रेक होगा और एच किसमें ब्रेक हो जाएगा? प्लस में ब्रेक हो जाएगा। इसी को क्या बोलते हैं बच्चा? आयोनाइजेशन। तो मैं यहाँ पे लिख दूँ आयोनाइजेशन, ठीक है, क्या लिख दूँ यहाँ पे? Ionization of alcohol, ionization of alcohol, ठीक है। तो यहाँ पे alcohol का क्या हो गया? आयोनाइज हो गया, उसका H प्लस आयन क्या हो गया? यहाँ से रिलीज हो गया। अब ध्यान से देखना बच्चा, देखो एक मैं यहाँ पे आपको दो कंसेप्ट बताऊँगा, आप किसी हिसाब से भी कर सकते हो, ठीक है। पहले तो आपका टेक्स्ट बुक वाला बता देता हूँ। देखो ये यहाँ पे फॉर्म करता है कंजुगेटेड बेस, ठीक है। ये एसिड है तो एसिड का कभी भी H प्लस आयन निकलता है ना तो वो फॉर्म करता है कंजुगेटेड बेस। अब ये जो कंजुगेटेड बेस फॉर्म कर रहे हैं या फिर जो अल्कोक्साइड फॉर्म कर रहा है उसके ऊपर है नेगेटिव चार्ज, और जो अल्काइल ग्रुप होते हैं वो क्या होते हैं? प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। कौन सा इफेक्ट शो करते हैं? Plus I effect. अब ये प्लस आई इफेक्ट्स क्या होता है, तो ध्यान से सुनना। अगर ये जो आर ग्रुप है, ये जो अल्काइल ग्रुप होता है वो अपने इलेक्ट्रॉनों को ना कंटिन्यू डोनेट करता है, तो अल्काइल ग्रुप जो होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप होता है। अल्काइल ग्रुप आपका कैसा हो जाता है? अल्काइल ग्रुप आपका कैसा ग्रुप होता है? तो अल्काइल ग्रुप सर हम हमारा इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप होता है। क्या होता है? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप, ठीक है। जो ये इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है तो ये बार बार अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा, तो ऑक्सीजन ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज है तो वो क्या हो जाएगा तुम्हारा? डीस्टेबलाइज हो जाएगा, डीस्टेबलाइज्ड। अब ये डीस्टेबलाइज हो जाएगा तो H प्लस आयन रिलीज नहीं करने देगा, ठीक है। सबको समझ रहा है? ध्यान से सुनना। तो ये जो आर ग्रुप होता है ये क्या करता है? अपने इलेक्ट्रॉनों को बार बार डोनेट करेगा। अगर ये अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा, ठीक है, तो ये ओ ग्रुप आपका क्या हो जाएगा? डीस्टेबलाइज हो जाएगा, ठीक है। तो due to because of plus I effects, ठीक है, आपका जो ऑक्सीजन होता है वो डीस्टेबलाइज हो जाता है, इसलिए वो H प्लस आयन डोनेट नहीं करता है इन द एक्वस सोल्यूशन, ठीक है। सबको समझ रहा है? एक तो ये कंसेप्ट है। दूसरा आप इससे याद, इस, इस चीज से याद रख सकते हो, ध्यान से सुनना कि यहाँ पे क्या होता है। देखो यहाँ पे ऑलरेडी ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो आर ग्रुप भी अगर अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का एक क्लाउड जैसा बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? अगर इलेक्ट्रॉन का क्लाउड जैसा यहाँ पे बन जाता है तो एच वहीं पे फंस के रह जाएगा, मतलब एक मान के चलो केज बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे बढ़ जाएगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। अगर बच्चा वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी तो एच वहाँ से निकल पाएगा क्या जल्दी? नहीं निकल पाएगा। दैट्स वाई हमारा जो alcohol होता है वो क्या होता है? एसिडिक प्रॉपर्टी को शो नहीं करता है, ठीक है। ये दूसरा वाला शायद बेस्ट एक्सप्लेनेशन है जो आप पढ़ सकते हो, जो आपके दिमाग में रहेगा। पहला वाला भी ठीक है लेकिन चलेगा, तो पहले वाले में अगर आपको पढ़ना है तो देख सकते हो कि ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और जैसी बच्चा ये अगर इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो ये ओ ग्रुप को डिस्टेबलाइज कर देता है, दैट्स वाई आपका H प्लस आयन यहाँ से रिलीज नहीं होता है, ठीक है। चलो, तो that is the एसिडिक प्रॉपर्टीज ऑफ alcohol. अब हम फटाफट देख लेते हैं acidic properties of what, phenol. ठीक है, phenol के भी एसिडिक प्रॉपर्टीज देख लेते हैं कि phenol का एसिडिक प्रॉपर्टीज क्या होता है। ध्यान से सुनना, ये होता है आपका phenol का स्ट्रक्चर्स। ठीक है, हम आयोनाइजेशन देखेंगे phenol, आयोनाइजेशन ऑफ phenol. ठीक है, अब ये होता है आपका phenol, ध्यान से सुनो, ये आपका क्या होता है, phenol. अगर phenol का आयोनाइजेशन होगा, अगर phenol का आयोनाइजेशन होगा तो phenol कुछ ऐसा बनाएगा, O माइनस और H प्लस यहां से क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। अब देखो यहाँ पे होता है रेजोनेंस। देखो ये, ये जो नेगेटिव चार्ज है क्या कहाँ चले जाएगा वापस से रेजोनेंस, क्योंकि phenol आपका क्या शो कर रहा है, रेजोनेंस शो करता है। तो ये नेगेटिव चार्ज यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ घूमेगा, वहां घूमेगा। ठीक है, तो वो नेगेटिव चार्ज कहाँ चले जा रहा है, रेजोनेंस में चले जा रहा है। तो ऑक्सीजन आपका डिस्टेबिलाईज नहीं हो रहा है, अब वो डिस्टेबिलाईज नहीं हो रहा है तो हाइड्रोजन वो बहुत ही जल्दी क्या कर देगा, डोनेट कर देगा। तो यहाँ पे जो आपका कंजुगेटेड बेस बन रहा है वो क्या हो रहा है, उतना डिस्टेबिलाईज नहीं हो रहा है, लेकिन alcohol के केस में वो क्या हो जा रहा है, डिस्टेबिलाईज हो जा रहा है, क्योंकि आर ग्रुप और इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे रहे हैं उस नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर। ठीक है, तो ये कंसेप्ट आप याद कर सकते हो। दूसरा मैंने क्या बताया, ध्यान से सुनो, अगर इसके इलेक्ट्रॉन, इसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस में चले जाएंगे, ये बहुत ज्यादा बेस्ट एक्सप्लेनेशन है, ध्यान से सुना। अगर इसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस में चले जाएंगे तो यहाँ पे बादल जैसा नहीं बन पाएगा, या फिर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे ज्यादा नहीं होगी। ठीक है, अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहां पे ज्यादा नहीं होगी तो H वहां पे फंस के रह पाएगा क्या, नहीं, H वहां पे फटाक से क्या हो जाएगा, डोनेट हो जाएगा। ध्यान से सुनो, देखो अगर आपको नहीं समझ रहे, ये बहुत ही बेस्ट एक्सप्लेनेशन है, आपके एमसीक्यू इस पे सॉल्व हो जाएंगे, एग्जाम में इसके ऊपर बहुत सारे एमसीक्यू आते हैं। देखो ऑक्सीजन क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा और यहाँ पर रेजोनेंस स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहेगी नहीं, तो यहाँ पे केज या बादल जैसा इलेक्ट्रॉनों का कुछ बनेगा क्या, नहीं बनेगा। तो H यहाँ से क्या हो जाएगा, बहुत ही जल्दी रिलीज हो जाएगा, बहुत ही जल्दी क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा। लेकिन अगर मैं इस केस की बात करूं बच्चा, इस केस की बात करूं तो यहाँ पे R group electron density donate करता है, ऑक्सीजन के पास तो इलेक्ट्रॉन रहता ही, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से H यहाँ से नहीं निकल पाता है। ठीक है, सबको क्लियर है? कंजुगेटेड बेस वाला भी आप कॉन्सेप्ट रख सकते हो याद, लेकिन मैं जो बता रहा हूं अगर उस ट्रिक से आप करोगे ना तो सवाल चुटकियों में सॉल्व होंगे। ठीक है, चुटकियों में सॉल्व होंगे। चलो मैं दिखाता हूं अब आपको रेजोनेंस कैसे करते हैं ये लोग। ठीक है, चलो मैं दिखाता हूं यहाँ पे आपको रेजोनेंस कैसे होता है यहाँ पे। ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग फिनॉक्साइड आयन। क्या बोलते हैं इसको, फिनॉक्साइड आयन। इसको बोलते हैं फिनॉक्साइड आयन। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, फिनॉक्साइड आयन। चलो मैं आपको रेजोनेंस दिखाता हूं, ध्यान से देखना बच्चा, यहाँ पर रेजोनेंस कैसे होगा। ओके चलो, ये आपका हो गया phenol, ये आपका क्या हो गया, फिनॉक्साइड आयन। ठीक है, अब इस फिनॉक्साइड आयन क्या होता है आपका, नेगेटिव होता है। नेगेटिव मतलब इसके पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है। तो अब ये क्या करेगा, उस इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा। देखो जब ये इलेक्ट्रॉनों को यहाँ पे डोनेट करेगा तो इस कार्बन की वैलेंसी 5 हो जाएगी, तो तुरंत यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। मैं आपको दूसरा, अ, ये लेके बताता हूँ, ध्यान से सुना। ओके चलो देखो, अ, ये मैंने लिया यहाँ पे। ओके चलो ध्यान से देखना, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये हो जाता है आपका माइनस। अब ध्यान से सुनना, देखो ये ऑक्सीजन क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉनों को इस कार्बन पे क्या करेगा, डोनेट करेगा। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा और ये कार्बन की वैलेंसी पाँच हो जाएगी। देखो एक दो तीन चार ऑलरेडी, एक और आ गया तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो जैसे ही पाँच हो जाएगा, ये जो अंदर का पाई सिस्टम है ये निकल के यहाँ पे चले आएगा, यहाँ पे इस पोजीशन पे। और इस पोजीशन पे इसका इलेक्ट्रॉन तो है, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो कभी भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आएगा तो वो पोजीशन आपका क्या हो जाएगा बच्चा, माइनस हो जाएगा। वो वो पोजीशन आपका क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ध्यान से सुनना, देखो मैं बना रहा हूँ यहाँ पे, ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, मैं रफ कर दूँ, ठीक है, रफ क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखो ये डबल बॉन्ड क्रिएट हो जाएगा, ये ऑक्सीजन इसके एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन चले गए बॉन्ड बनाने के लिए, और यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन तो इस कार्बन पे था ही, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आया तो ये कार्बन आपका क्या हो जाएगा, माइनस। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जब भी कभी ये माइनस हो जाएगा ना तो हमेशा बाजू में डोनेट होगा, और जब बाजू में डोनेट होगा तो यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा, बनाएगा कि नहीं बॉन्ड बनाएगा, और जब यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा तो इस कार्बन की वैलेंसी पाँच हो जाएगी। देखो अगर ये यहाँ पे बॉन्ड बनाता है तो अगर ये वहाँ पे क्या करता है, बॉन्ड बनाता है, अगर ये वहाँ पे बॉन्ड बनाता है, एक मिनट, तो इस कार्बन की वैलेंसी देखो एक दो तीन चार, और यहाँ पे सब पोजीशन पे ऑलरेडी हाइडेड एच होते, छुपे हुए एच होते, तो पाँच हो जाएगा। तो ध्यान से सुनना क्या होगा, जैसे ही ये इलेक्ट्रॉनों को वहाँ पे डोनेट करेगा और बॉन्ड बनाएगा, तुरंत ये वाला जो बॉन्ड है ये यहाँ पे निकल के आ जाएगा, और यहाँ पे कार्बन का अपना इलेक्ट्रॉन था, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो वो कार्बन क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा बच्चा, क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, रेजोनेंस करने सबको आता है कि नहीं आता है, ठीक है। चलो देखो ये बॉन्ड आ गया यहाँ पे, ये बॉन्ड आ गया यहाँ पे, और ये निकल के यहाँ पे आ गया, दैट्स वाई ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस। अगला स्टेप करते हैं, अगला स्टेप करते हैं। कभी भी माइनस होगा तो क्या होगा, उसको हमेशा बाजू में डोनेट करोगे, और जैसे उसको बाजू में डोनेट करते हो तो उसके बाजू वाला निकाल लेते हैं, नहीं तो कार्बन की वैलेंसी पाँच हो जाती है। ठीक है, चलो ये यहाँ का बॉन्ड एज इट इज है। देखो ये बॉन्ड यहाँ पे डोनेट किया, ये, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे डोनेट किया, देखो ये डोनेट किया, ये निकाल लिया, तो ये कार्बन क्या हो जाएगा, माइनस। ठीक है, चलो लास्ट स्टेप, लास्ट स्टेप बहुत ही देखना, ध्यान से देखना, लास्ट स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखो अब क्या हो जाएगा, वापस से ये, ये इलेक्ट्रॉन बाजू में डोनेट होगा, और ये जो बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन जो ऑक्सीजन ने दिया था ये वापस से वो ले लेगा। ठीक है, और जैसे ही वो ले लेगा तो कुछ इस तरीके का अब ये दिखने लगेगा, ध्यान से देखना। ये ऑक्सीजन इसके पास दो इलेक्ट्रॉन पहले से था, अब वो इलेक्ट्रॉन ले लिया तो दो इलेक्ट्रॉन ले लिया, दैट इज वो फिनॉक्साइड आयन वापस से बन गया, और ये कुछ इस तरीके का आ गया। मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि वो जो इलेक्ट्रॉन होता है फिनॉक्साइड आयन वाला वो रेजोनेंस में चले जाता है। अब ये रेजोनेंस में चले गया तो यहाँ पे डेंसिटी नहीं क्रिएट होती, तो दैट्स वाई यहाँ का एच क्या होता है बच्चा, बहुत ही जल्दी निकल जाता है। इसलिए इस केस में ये एच निकलना बहुत ही आसान है, लेकिन अल्कोहल के केस में एच निकलना आसान नहीं है। फिनॉल के केस में एच निकलना क्या है, आसान है। क्यों आसान है? Due to because of what, resonance, due to Because of resonance, ठीक है, रेजोनेंस की वजह से ही, रेजोनेंस की वजह से ही क्या करता है, जो आपका phenol होता है, जो आपका phenol होता है वो क्या होता है, एसिडिक होता है। क्या होता है, एसिडिक होता है। और जो alcohol होता है वो उतना ज्यादा एसिडिक नहीं होता है। सबको क्लियर हो गया डाउट, सबको पता चल गया? एक बार और मैं कॉन्सेप्ट रिवाइज कर दूं फटाफट। देखो ये आपका alcohol होता है, क्या होता है आपका alcohol, और बच्चा ये आपका क्या होता है, phenol होता है। ये आपका क्या होता है, phenol होता है, ठीक है। यहाँ पे आर ग्रुप इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा हो जाएगी, तो एच निकलेगा क्या, नहीं निकलेगा। यहाँ पे देखो इसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं रेजोनेंस में, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो एच क्या होगा, जल्दी से निकल जाएगा। That's why आपका phenol क्या होता है, एसिडिक होता है, ठीक है। क्लियर है सबको डाउट? ओके, मैं आगे बढ़ूं, चलो नेक्स्ट हम लोग इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। Arrange the following compound in decreasing order of their acidic strength, ठीक है। एसिडिक स्ट्रेंथ में अगर ये क्वेश्चन अगर हम लोगों ने कर लिया तो हमें पता चल जाएगा कि सर आपने जो बताया था वो सही बताया था। चलो पहले बताओ इसमें से कौन सा आपका हाईली एसिडिक है, कौन सा आपका हाईली एसिडिक है। मैं सारे स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बना देता हूँ। ये देखो, ये आपका पहला स्ट्रक्चर है, ये आपका दूसरा स्ट्रक्चर है, ये आपका क्या है, दूसरा स्ट्रक्चर है, ये आपका चौथा स्ट्रक्चर है C six H four O H, और यहाँ पे लगा है नाइट्रो ग्रुप, और ये आपका तीसरा स्ट्रक्चर है, ये आपका phenol. बताओ कौन सबसे ज्यादा एसिडिक है? आपको पता है कि चेन वाला एसिडिक नहीं होगा, चेन वाला एसिडिक नहीं होगा, वो केज वगैरह बन जाता है, डेंसिटी बढ़ जाती है तो एच नहीं निकलेगा, या फिर, या फिर आप ये भी बोल सकते हो कि कंजुगेटेड बेस जो बनता है वो हाईली डिस्टेबलाइज होता है। चलो देखते हैं। देखो ये आपका ज्यादा स्टेबल, ये आपका ज्यादा एसिडिक होता है। क्यों ज्यादा एसिडिक होता है, ध्यान से सुनना, मैं क्या बता रहा हूँ उसके बारे में ध्यान से सुनना, क्लियर है। चलो देखो यहाँ पे NO2 ग्रुप होता है, क्या बच्चों ये NO2 ग्रुप इस इलेक्ट्रॉनों को क्या करेगा, यहाँ से विड्रॉ कर लेगा, ठीक है, यहाँ से ये खींच लेगा सारा इलेक्ट्रॉन। तो जब सारा इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींच लेगा तो क्या यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन पाएगा, क्या यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी क्या? नहीं। एक तो ये रेजोनेंस में इसके इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, ऊपर से NO2 मैंने ऐसा ग्रुप लगा दिया है जो सारा इलेक्ट्रॉन खींच ले, तो जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहेगी नहीं तो एच क्या होगा, एच बच्चा आपका बहुत ही जल्दी यहाँ से फ्री हो जाएगा और ये कंपाउंड हमारा क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाएगा। और इस केस में देखो, इस केस में क्या है, ध्यान से देखना, इस केस में ये रेजोनेंस में तो जाएगा, ठीक है, ये रेजोनेंस में तो जाएगा, लेकिन एच उतना जल्दी रिलीज नहीं होगा, लेकिन इस केस में जल्दी रिलीज होगा क्योंकि मैंने एक ग्रुप लगा दिया और तेजी से इलेक्ट्रॉनों को खींच लो नीचे, ठीक है, क्लियर है। आप उस तरीके से भी कर सकते हो कंजुगेटेड बेस वाला, लाइक ये एसिड है तो ये अपना H प्लस आयन रिलीज करेगा, तो ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा आपका कंजुगेटेड बेस। क्या बना लेगा बच्चा, कंजुगेटेड बेस, ठीक है। देखो ये अपना H प्लस आयन क्या कर देगा, रिलीज कर लेगा, तो कंजुगेटेड बेस हो गया। अब ये कंजुगेटेड बेस आपका डिस्टेबलाइज नहीं है, स्टेबल है। क्यों? क्योंकि NO2 सारा इलेक्ट्रॉन नीचे के साइड खींच रहा है, NO2 क्या कर रहा है, सारा इलेक्ट्रॉन नीचे के साइड खींच रहा है। अभी सारा इलेक्ट्रॉन नीचे के साइड खींच रहा है तो ये नेगेटिव चार्ज डिस्टेबलाइज नहीं होगा, ये स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। चलो या तो इस कंसेप्ट से कर सकते हो या तो मैंने जो बताया, तो आपको पता चल गया कि आपका जो चौथा वाला है, एक मिनट, आपका जो फोर्थ वाला है वो बच्चों क्या है, वो ज्यादा, अ, फोर्थ वाला क्या है, ज्यादा एसिडिक है। उसके बाद आते हैं फर्स्ट और सेकंड में, तो ध्यान से सुनना, जो आपका फर्स्ट है, जो आपका फर्स्ट है यहाँ पे देखना ध्यान से, यहाँ पे बहुत सारे, अ, अ, डोनेशन वाले ग्रुप लगे। अल्काइल क्या होता है आपका, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे। अब जब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे और क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी और एच जल्दी निकलेगा क्या यहाँ से, नहीं, तो एच अगर जल्दी नहीं निकलेगा तो ये आपका लीस्ट एसिडिक हो जाएगा। दूसरी जगह मैं इसकी बात करता हूँ तो यहाँ पे क्या है, एक ही ग्रुप लगा हुआ है, यही इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, यहाँ से अल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा, तो बहुत कम इलेक्ट्रॉन आएँगे, तो एच इस केस में क्या होगा, थोड़ा जल्दी निकलेगा, लेकिन इस केस में एच तो निकल, निकल ही नहीं पाएगा, ठीक है, निकल पाएगा क्या, नहीं। दूसरी चीज जो आप, अ, वो वाला कर सकते हो, कौन सा वाला, कंजुगेटेड बेस बनाते हो। देखो अगर ये H प्लस आयन यहाँ से निकलेगा तो ये हो जाएगा आपका नेगेटिव। अब यहाँ पे बहुत सारे जो अल्काइल ग्रुप लगे वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, प्लस आई इफेक्ट शो करेंगे, तो ये नेगेटिव चार्ज कैसा हो जाएगा आपका, डीस्टेबलाइज हो जाएगा। ये जो कंजुगेटेड बेस बनेगा, ठीक है, देखो ये कुछ इस तरीके का बनेगा, ये वाला आप कर सकते हो, लेकिन ये वाला मुझे थोड़ा सा समझने में अजीब लगता है। ओके, तो देखो ये कंजुगेटेड बेस होता है, कभी भी कंजुगेटेड एसिड का क्या बनता है, कंजुगेटेड बेस। तो ये बेस क्या होता है, डीस्टेबलाइज होता है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, यहाँ से डोनेट कर रहा है, यहाँ से डोनेट कर रहा है, तो नेगेटिव चार्ज के ऊपर और ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाए, तो क्या हो जा रहा है, डिस्टेबलाइज हो रहा है, ठीक है, दैट्स वाई वो एच वहाँ से रिलीज ही नहीं होगा। ओके चलो, तो मैं जो बता रहा हूँ वो कंसेप्ट याद रखिए, उससे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। कौन सा, देखो यहाँ से बहुत सारा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, मतलब अल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन को डोनेट करें, अब यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, क्लाउड बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी, तो एच यहाँ से निकलेगा क्या, नहीं, एच फंस जाएगा यहाँ पे। ओके, दूसरी जगह यहाँ से बहुत कम अल्काइल ग्रुप लगे हुए, तो क्या करेंगे, बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगा और एच जल्दी निकलेगा। तो पहले आपका देखो फोर्थ आ जाएगा, उसके बाद आपका थर्ड वाला आएगा, ये वाला, ठीक है, उसके बाद आपका आएगा फर्स्ट वाला, और उसके बाद आपका क्या आएगा, सेकंड वाला। तो that is a decreasing order of their acidic strength. Clear है सबको, क्लियर है, समझ रहा है सबको कौन सा ज्यादा एसिडिक है? तो ये वाला ज्यादा एसिडिक है, फिर ये एसिडिक है, फिर वो एसिडिक है, फिर क्या है, ये एसिडिक है, ठीक है। चलो बच्चों एक चीज मुझे जरूर कंफर्म करिए कि आपको ये चैप्टर्स या फिर इस ये चीजें कैसी लग रही है। आज वाला ये जो बताया ये तो आपके नीड्स वगैरह और एमएससीटी में फिक्स क्वेश्चन होते हैं इसके ऊपर, ठीक है, ये तो आप करके जाओ, और मैंने जो ट्रिक बताया उसके हिसाब से सॉल्व करोगे, you will get very soon answer, ठीक है, बहुत ही चुटकियों में आपको आंसर मिलेगा। ओके चलो, कैसा लग रहा है आपको ये वीडियोस, जरूर मेरे फीडबैक में या फिर कमेंट, अपना फीडबैक इस कमेंट बॉक्स में जरूर डालें, ठीक है, ताकि मुझे और भी मोटिवेशन मिल सके या फिर मैं भी और भी बहुत सारे आपके लिए वीडियोस ला सकूँ जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करे आपके एग्जाम के लिए। So thank you for watching this video and please subscribe A to Z practical. Thank you.